Hello friends, welcome to my channel. Friends, आज देखो एक बहुत ही खूबसूरत सा नीटिंग पैटर्न लेके आई हूँ। बनाने में बहुत ही आसान है, दो सिलाई का केवल ये डिज़ाइन है। इस डिज़ाइन को आप बॉर्डर पे बना सकते हो और पूरा स्वेटर पे भी इस डिज़ाइन को अप्लाई कर सकते हो। बनाने में बहुत ही आसान है, देखने में देखो कितना प्रिटी है। तो फ्रेंड्स, ये डिज़ाइन जो है थ्री के मल्टीपल पे चलता है, यानी कि आप ही डिज़ाइन बनाओगे ना तो आपने तीन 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 इस तरह से तीन के जोड़े पे फंदे रखने हैं, ठीक है। ये देखिए इसका बैक साइड उल्टी तरफ से ये ऐसे दिखेगा, ये फ्रंट साइड है इसकी। आप इसे फुल स्वेटर पे भी अप्लाई कर सकते हो, पूरा स्वेटर पे आगे पीछे, बहुत ही आसान डिज़ाइन है। तो चलो मैं इसी के ही ऊपर से आपको बनाना बताती हूँ। फर्स्ट तो हम सीधी तरफ से बनाना शुरू करेंगे। तो देखिए पहला फंदा सीधा बुनो या इसे सीधा उतारो, ये एज स्टिच है हमारा, ठीक है। इसके बाद धागा आगे कर देना है, एक फंदा उल्टा बनाना है। एज को छोड़ के देखिए यहाँ से स्टार्ट हो गया है डिज़ाइन, एक उल्टा। अब देखिए आगे के जो दो, दो फंदे हैं इनमें से दूसरे नंबर के फंदे को हमने पहले बनाना है। दूसरे नंबर पे हमने सिलाई इस तरह से डालनी है। देखिए इस तरह से सिलाई डालेंगे और पहले इसे बुनेंगे, फिर इसके बाद फर्स्ट वाले फंदे को बुनेंगे इस तरह से। बस इतना सा ही है डिज़ाइन, एक उल्टा और दो फंदों को हमने इस तरह से ट्विस्ट करना है। पूरी सिलाई इसी तरह से बुनेंगे, एक उल्टा और इन दो फंदों को देखिए ट्विस्ट करेंगे। पहले सेकंड नंबर के फंदे को बुनेंगे इस तरह से, फिर फर्स्ट वाले फंदे को बुनेंगे। है ना, बहुत ही आसान। इसी तरह से हमने पूरी सिलाई बुननी है। देखिए लास्ट में हमारा एक फंदा उल्टा आएगा और ये एज स्टिच है, इसे हम सीधा बुनेंगे। तो फर्स्ट रो इस तरह से बनाएंगे। देखो फर्स्ट रो पूरी बना दी है मैंने। अब देखिए सेकंड रो बैक साइड उल्टी तरफ से दूसरी सिलाई, जो एज स्टिच है इसे हम उल्टा उतारेंगे। जो एक फंदा हमने उल्टा उस साइड से बुना है उसे सीधा बुनेंगे इस तरफ से, और जो दो फंदों का हमने ट्विस्ट किया है, देखिए जो दो फंदे हमने ट्विस्ट करे हैं उन्हें उल्टा बनाना है। बस इतना ही है उल्टी तरफ से, एक सीधा दो उल्टे, एक सीधा और दो उल्टे। बैक साइड से हमने पूरा इसी तरह बुनना है, एक सीधा और दो फंदे उल्टे, ठीक है। तो यही है डिज़ाइन, बहुत ही आसान है। देखिए लास्ट में हमारा एक सीधा आएगा और एज स्टिच को उल्टा बुनेंगे। तो इन्हीं टू रो को बार बार रिपीट करिए और इस डिज़ाइन को आप अपने प्रोजेक्ट पे डालिए, किसी भी प्रोजेक्ट पे आप इस डिज़ाइन को डालिए, बहुत ही सुंदर लगेगा। और देखिए लाइट कलर में भी ये डिज़ाइन अच्छा लग रहा है और डार्क कलर में इसे बनाओगे तो डार्क कलर में भी ये डिज़ाइन बहुत खूबसूरत लगता है। तो चलो फिर मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।